Hey guys and welcome back to our channel friends, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों मेरा नाम है मयंक एंड आज की इस वाली वीडियो में मैं आप लोगों को पांच ऐसे रीजंस बताऊंगा कि क्यों आप लोगों को 2023 में bullet 350 लेनी चाहिए। दोस्तों आज की जो वीडियो होने वाली है वो जो बुलेट लेने जा रहे हैं, जो बुलेट लेने की सोच रहे हैं, जो बुलेट लेने की प्लानिंग कर रहे हैं, उनके लिए आज की जो वीडियो वो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो चलिए दोस्तों करते हैं आज की वीडियो शुरू फटाफट से। एंड वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट है जो कि है दोस्तों इस वाली वीडियो को एक लाइक करना एंड चैनल पे आप लोग नए हैं, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आप लोग आए हैं तो चैनल को जल्दी से जाकर सब्सक्राइब भी प्लीज कर दीजिए। चलिए दोस्तों करते हैं आज की वीडियो शुरू फटाफट से। दोस्तों सबसे पहले पॉइंट के बारे में बात करते हैं। देखिए सबसे पहला पॉइंट जो उसका होगा वो होगा इसकी लुक्स एंड इसकी लेगेसी। दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है रॉयल एनफील्ड bullet 350 की अभी BS6 वाली वेरिएंट की मैं बात कर रहा हूँ, अभी जो फिलहाल आप लोगों को वाले वेरिएंट देखने को मिलते हैं इनकी लुक्स एक बहुत ज़्यादा ओल्ड स्कूल है। 1955 या 1960 से दोस्तों चली आ रही है ये वाली शेप एंड अभी तक ये वाली तो शेप है रॉयल एनफील्ड ने कंटिन्यू रखी हुई है। अगर मैं बात करूं दोस्तों bullet 350 standard की, दोस्तों स्टैंडर्ड की जो लुक है आज तक बिल्कुल सेम है, थोड़े बहुत गवर्नमेंट नॉर्म्स के हिसाब से जो चेंजेस है वो किए गए हैं एंड इंजन का एंड जो उसका टैंक है उस पर सिर्फ इन दो चीज़ों पे जो चेंजेस है कंपनी ने किए हैं। अभी तक आप लोगों को सारी की सारी चीज़ ऑलमोस्ट सिमिलर ही देखने को मिलेगी इस वाली बाइक के अंदर। इवन अगर मैं इसकी सीटिंग पोस्चर की बात करूं, इसकी फील की बात करूं, इसकी लुक की बात करूं, इसकी बॉडी की बात करूं, तो अभी तक आप लोगों को सभी चीजें इसके अंदर बिल्कुल ही सेम देखने को मिल जाती हैं। दोस्तों गाइस आज की इस वाली वीडियो में मैं आप लोगों को जितने भी पॉइंट्स बताऊंगा ये तीनों बुलेट के ऊपर है। जैसे कि आप लोगों को पता है बुलेट में हमें तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं, एक bullet 350 standard and bullet 350 ES Electra and third हमें देखने को मिलता है bullet 350 x। तो इन तीनों ही वेरिएंट्स की आज इस वाली वीडियो में बात आप लोगों से करूंगा। गाइस प्लीज ये मत बोलना कि ये जितने भी पॉइंट मैंने आप लोगों को बताए हैं सिर्फ और सिर्फ स्टैंडर्ड के लिए बताए हैं, ये तीनों ही बुलेट की मैं बात आप लोगों से कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं लुक्स की बात करूँ तो दोस्तों देखिए तीनों ही रॉयल एनफील्ड bullet 350 की जितनी भी शेप है अभी तीनों ही वेरिएंट्स की बिल्कुल सिमिलर शेप है, बहुत ही कम चेंजेस आप लोगों को मिलेंगे, कॉस्मेटिक चेंजेस एंड ग्राफिक्स में चेंजेस आप लोगों को मिलते हैं, अदरवाइज लुक एग्जैक्टली बिल्कुल ही सेम जो है वो रखी गई है। एंड सेकंड चीज की बात करते हैं दोस्तों वो है इसकी लेगेसी। दोस्तों लेगेसी आप लोगों को पता है रॉयल एनफील्ड bullet 350 एक लेजेंड बाइक है, बहुत लोग इसको बाइक कहने से भी चिढ़ते हैं क्योंकि काफी लोग इसको ये कहते हैं कि ये बुलेट है, इसको बाइक जो है वो मत कहो, ये बाइक नहीं है ये बुलेट है। तो बुलेट को बुलेट ही कहो, इसको बाइक मत कहो, ये एक लेजेंडरी बाइक है। एंड दोस्तों काफी सारे लोगों के दिल पे ये वाली बाइक जो है वो राज करती है। दोस्तों आप लोगों को भी पता है ये बाइक अपने आप में एक लेजेंड बाइक है एंड ये अपनी हिस्ट्री जो है वो क्रिएट कर चुकी है, क्योंकि इस बाइक को इंडिया में इतना ज्यादा पसंद किया गया है दोस्तों जिसकी कोई भी हद नहीं है। हर एज ग्रुप के लोगों को ये वाली बाइक जो है दोस्तों वो पसंद आती है। चलिए बढ़ते हैं अपने सेकंड पॉइंट की तरफ जो है दोस्तों ये इंजन। दोस्तों अगर आप लोगों ने 2023 में bullet 350 जो नहीं ली तो दोस्तों आप लोगों को ये इंजन जो है वो नहीं मिलेगा। फिर ये इंजन दोस्तों रॉयल एनफील्ड अब चेंज कर रही है, अब आप लोगों को नए जो क्लासिक एंड मेटियोर वाले जो इंजन हैं अब आप लोगों को दोस्तों वो देखने को मिलेंगे। एंड ये जो इंजन रहेंगे अब इसमें से किक जो है वो रिमूव कर दी जाएगी एंड जो ये यूसी इंजन अभी आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं किक वाले इंजन, ये अब बंद हो जाएंगे। तो अगर आप लोगों ने दोस्तों 2023 में इसको लेना है या 2023 से पहले पहले अगर आप लोग bullet 350 लेने की सोच रहे हैं तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग जाके सबसे पहले ले लीजिए दोस्तों। सो दोस्तों टाइम मत लगाइए, अगर आप लोगों को लेनी है तो फटाफट से जाके ले लीजिए। पता लग रहा है दोस्तों इससे पहले कि बाइक जो वो बंद हो जाए या डिसकंटिन्यू हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन लोगों के लिए जिन्हें साउंड पसंद है, जिनको आवाज़ से मतलब है, जिनको यूसी इंजन चाहिए, जिनको किक वाले इंजन चाहिए, उनके लिए, ठीक है। बेसिकली जो किक के फैन है, जो किक चाहते हैं कि भाई मेरी बाइक में सेल्फ तो हो, इसके साथ साथ हमें किक भी मिल जाए उसके अंदर, ठीक है। तो काफ़ी लोगों की यही डिमांड रहती है भाई किक सेल्फ दोनों हो या किक स्टार्ट ही हो। हमें काफ़ी सारे लोगों को स्टैंडर्ड पसंद है किक से ही स्टार्ट करनी, आज भी लोग प्रेफर करते हैं और आज भी लोग उसको खूब खरीद रहे हैं, खूब बिक्री है standard 350 जो सिर्फ सिर्फ किक से ही स्टार्ट होती है। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन लोगों के लिए जिनको किक से प्यार है बेसिकली। थर्ड पॉइंट के बारे में आते हैं दोस्तों। थर्ड पॉइंट होगा हमारी रॉयल एनफील्ड की जो फीलिंग होती है इसको चलाने के बाद, जो राइडिंग फीलिंग होती है वो आप लोगों को किसी और बाइक में नहीं मिल सकती। चाहे आप वो क्लासिक देख लीजिए, चाहे आप थंडरबर्ड देख लीजिए, चाहे आप हिमालयन देख लीजिए, चाहे आप 650 सीसी के कोई भी इंजन देख लीजिए, जो मजा एंड जो फील आप लोगों को दोस्तों बुलेट चलाने में आता है वो मजा आप लोगों को किसी भी वेरिएंट पे नहीं आएगा, टू बी ऑनेस्ट। एंड दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी बात पर यकीन ना आ रहा हो तो आप लोग एक बार अगर आप लोगों ने चला के नहीं देखी हो तो आप लोग चला सकते हैं, तब आप खुद ही मेरे को कमेंट्स कर देना कि भाई बुलेट में जो मजा है वो बहुत अलग है, ठीक है। जो उसमें वाइब्रेशन होती है ना दोस्तों, जो स्टार्ट जब हम करते हैं, जब चलाते हैं उसको, जो उसका हैंडल वाइब्रेट करता है, उसी से ही पता लग जाता है कि बाइक कितनी ज़्यादा ज़बरदस्त है। काफ़ी सारे लोगों को दोस्तों बुलेट में वाइब्रेशंस भी जो है पसंद होती हैं कि भाई वाइब्रेशन नहीं आएगी जब तक, तब तक मजा नहीं आएगा उसको राइड करने का। फोर्थ पॉइंट पर आते हैं दोस्तों, वो है इसकी साउंड। दोस्तों साउंड आप लोगों को जो बुलेट के इंजन में मिलती है, बेसिकली यूसी इंजन में आप लोगों को साउंड मिलती है, वो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। अभी आप लोगों को दोस्तों जो जे सीरीज वाले इंजन देखने को मिल रहे हैं, इसमें वो साउंड नहीं है जो साउंड आप यूसी इंजन से निकाल सकते हैं। इसकी जो साउंड रहती है दोस्तों वो बहुत जबरदस्त रहती है। आप लोगों को दोस्तों बस इसका एग्जॉस्ट चेंज करना है, इसके बाद आप लोगों को आवाज जो है वो बहुत जबरदस्त मिलती है। आप लोग इससे किसी भी तरीके की साउंड जो है वो निकलवा सकते हैं। आप लोगों को साइलेंसर चेंज करना पड़ता है दोस्तों बस इसमें अलग अलग टाइप की साउंड निकलवाने के लिए। बढ़ते हैं दोस्तों अपने फिफ्थ एंड लास्ट पॉइंट की तरफ, वो है इसकी डिसकंटिन्यू डेट। दोस्तों आप लोगों को पता है रॉयल एनफील्ड bullet 350 कभी भी डिसकंटिन्यू हो सकती है अप्रैल के बाद, क्योंकि दोस्तों काफी बड़ी बड़ी साइट्स ने अपडेट कर दिया है कि अप्रैल से लेकर सितंबर के बीच में bullet 350 नेक्स्ट जनरेशन जो है वो कभी भी आ सकती है। सो अप्रैल मई तक दोस्तों क्या ये जा रहा है कि ये वाली जो वेरिएंट आप लोग देख पा रहे हैं bullet 350 BS6, ये डिसकंटिन्यू हो जाएगा। 80%, 70-80% चांसेस है दोस्तों कि डिसकंटिन्यू हो जाएगा। एंड अगर आप लोगों को दोस्तों चाहिए कि मेरे को यही बाइक लेनी है तो आप लोग देर मत कीजिए, अभी जाके इसको ले लीजिए। एंड दोस्तों एक बोनस पॉइंट आप लोगों को और दे देता हूं, हालांकि मैंने 5 पॉइंट आप लोगों को बता दिए, 6 पॉइंट भी बता देता हूं, वो है दोस्तों इसकी रीसेल वैल्यू। गाइस bullet 350 की जो रीसेल वैल्यू है वो आप लोगों को अनबीटेबल मिलती है। आप लोगों को भी पता होगा दोस्तों बुलेट जो वैल्यू आप लोगों को देती है सेल होने के टाइम पे 5-7 साल चलाने के बाद, वो कोई भी बाइक आप लोगों को इतना ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड नहीं करवा सकती है, चाहे आप कोई सा भी वेरिएंट देख लीजिए रॉयल एनफील्ड का ही।
जो रीसेल वैल्यू आप लोगों को बुलेट में मिलती है वो वैल्यू आप लोगों को किसी भी बाइक में देखने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों ये थे मेरे पांच पॉइंट, ये मेरे पांच रीजन थे कि आप लोगों को bullet 350 2023 में लेनी चाहिए। तो जल्दी से जाके ले लीजिए दोस्तों। आप लोगों को अभी ये वाली बाइक जो है वो अवेलेबल फिलहाल मिल जाएगी, दो चार महीने तक आप लोगों को इसकी जो अवेलेबिलिटी है वो अच्छी खासी देखने को आप लोगों को मिल रही है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए। बाकी चैनल पे आप लोग नए हैं, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आप लोग आए हैं तो चैनल को जल्दी जाकर सब्सक्राइब भी प्लीज कर दीजिए। चलिए मिलते हैं कल शाम छह बजे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।